आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं HDFC bank के बारे में। अगेन मैं इस वर्ड को रिपीट करूंगा कि जो मैंने आपको कहा था कि इस समय अगेन ये स्टॉक एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट पे ट्रेड करते हुए दिख रहा है। अगर 1290 के लेवल को ब्रेक करता है तो इजीली इस स्टॉक में 1220 1240 तक के लेवल्स दिखेंगे। साथ में ही हमने बैंक निफ्टी में भी देखा कि 34,000 के लेवल को ब्रेक करते ही एक हज़ार पॉइंट जो है सडन इस स्टॉक में फेल आते हुए दिखा है। टेक्निकली HDFC bank को देखेंगे तो वन मंथ का जो ड्यूरेशन आप देखेंगे तो एचडीएफसी भी 12 परसेंट करेक्शन है और बैंक निफ्टी भी 12 परसेंट के आसपास का करेक्शन है। ओवरऑल वेटेज एचडीएफसी का काफी ज्यादा है और पिछले वन वीक में देखेंगे तो HDFC करेक्शन ओनली टू परसेंट, जबकि निफ्टी बैंक का करेक्शन मोर देन फोर परसेंट हुआ है। अगेन अगर ये लेवल ब्रेक करती है तो एचडीएफसी में जो लेवल दिखेगा वो 1250 के अराउंड 1220 से 1260 तक का लेवल इजीली दिख सकता है और बैंक निफ्टी आपको इकतीस हजार तीस हजार के लेवल इजीली दिखेंगे। तो अगर ऑलरेडी आप ऑप्शन के थ्रू लॉन्ग हैं तो श्योरली पोजीशन को कट करना चाहिए, क्योंकि एक मिरेकल ही है कि अगेन आपको 1400 के कॉल का जो बहुत सारे लोगों का बाइंग बाईस पच्चीस के आसपास है जो अभी तीन चार पे चल रहा है, तो मुझे पर्सनली नहीं लगता है कि इस कॉल में आपको कुछ मिल पाएगा, क्योंकि जिस प्रकार से सडन फेल इस स्टॉक में देखने को मिला है और जब भी ऐसा फेल कंसोलिडेशन के बाद आता है तो उसको ऊपर जाने में थोड़ा टाइम लगता है। तो ऑलरेडी अगर ऑप्शन के थ्रू लॉन्ग है तो आप चाहे तो अपना पोजीशन कट कर सकते हैं, या फिर माने आपका हंड्रेड परसेंट कैपिटल जो है वो जीरो हो जाना है। फ्रेश बाइंग एचडीएफसी में अगर आप करना चाहते हैं इन्वेस्टमेंट के पर्पज से तो 1350 तक के लेवल के लिए, सॉरी 1150 के लेवल के लिए आपको वेट करना चाहिए। अगर वो लेवल मान मिलता है तो श्योरली एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी रहेगा 1250 के आसपास का लेवल। अगर ऊपर के तरफ बात करें तो 1235-40 के ऊपर के क्लोजिंग पर ही एक शार्प अपट्रेंड दिख सकता है। तब तक के लिए ये स्टॉक कंसोलिडेशन या फिर डाउन ट्रेंड के व्यू ही इस स्टॉक में दिखने वाला है।